नमस्कार आपका मारे न्यूज सेनल यूके 24 न्यूज में स्वागत है जानियाश देश और प्रदेश में क्या कुछ हैगा खास भाईदूज भातर दुईतिया कार्थिक मास के सुकल पक्ष की दुईतिया तिथी आज भी होने के चलते देश के गईस्तों में भाईदूज का तिहार आज भी मनाया जाएगा यह यम दुईतिया भी कहते हैं इस साल सुर्गिरान लगने की वज़े से भाईदूज का तिहार दो तीतियों को मनाया जाएगा दुईतिय तीति आज दो पैर 12 बच कर 45 मिनट तक रहेगी बंध होंगे केदार यमनोत्री के गपाट धिया दूज्के मौके पर आज शीदकाल के लिए बंध होंगे माय यमना और बाबा केदार धाम के कपाट सुबह साड़ा अट बजे बंद होंगे बाबा के दार के कपाट तो वहीं दो फैर बारा बच काया नौ मिन पर विदी विदान के साथ यहनौती धाम के कपाट भी बंद कर दिये जाएंगे पीम का त्रीपूरा दौरा विधान मंत्री नरेंद मोदी का आश त्रीपूरा दौरी का कारिकम है माना जा रहा है कि अचनक पीम का ये एक दिवासे दौरा भाजपा को फिर से जीवन्त करने और सतावी रोधी लहर पर काबू पाने के लिए विधान सबस चुना और चार महीने बाद होने वाले है ग्रह मंत्रियों का चिंतन शिवर केंदर ग्रहबा सैकारेता मंत्री अमिर्शाक्या दक्षता के आज से दो दिनों तक हर्याना के सूर रजगुंडिक में देश के सभी राज़ों के ग्रह मंत्रियों के चिंतन शिवर कायजन होने जा रहा है जिसमें त्रखनकियों से ग्रह विभाग के जम्यदारी सम्भाल रहे मुख्या मंत्री पुषकर सिंग धामी शामल होंगे तेलांगना पहुंची भारत जोडो यात्रा रहुल गांदी के निर्तितों में कॉंगेस के भारत जोडो यात्रा तीन दिनों के अंतराल के बाद आज तेलांगना के नहराण पेट जिले के मकताल से फिरसे शिरू होगी करनाटक में राइचूर से निकलने के बाद भारत जोडो यात्रा ने तेस अक्टूबर के सुबह है गुडे बेलूर के रास्ते राज्य में प्रवेश किया था पैदल माश के बाद अवेपार दोपैर 26 अक्टूबर तक तीन दिनों का विराम लिया गया सदार वल्लाभू भाई पटेल के एक भारत शेष्ट भारत के सपने को सरकार करने की प्रती पर्दता को लेकर उतापिन पुलिस राज्टा एक तादिवस पर 30 अक्टूबर को दहरादू माराथन का एज़न कर रही है इस मेराथन में भाग लेने के लिए रिजिस्ट्रियम पराने की अंतिम तारीक आज है वारते क्रिकेट टीम ICC टी टी वर्ड कर 2022 के अपने दूसरे मैच में आज नीधर लाइन से भेड़ेगी मैच आस्ट्रियला के सिड्नी क्रिकेट ग्राउन में आजित किया जाएगा मौसम के सिती समाने रहने की संभावना है लकसर में देश विरोधी नारे लगाने का मामला 23 लोग के खिलाफ मुकदमा दर्च किया है आरोपी की एकलाव धरदून की अलगलाव थानों में कई मुकद मेदाज है महात्मा की वेश में ठगों ने यवक को बनाया शिकार, पैसर, मुबाइल लेकर हुए फरार पुलके सब लाइन को तोल शेत में लगी ठगी का मामला सामने आया है यहां महात्मा विश्धारी ठगों ने एक यवक को अपने जहांसे में लेकर उससे मुबाइल और पैसे ठग ले और फरार हो गए मामले में पुलित ने पुलिस को तहरीर दी, पुलिस आरोपी को तलाश के लिए CCTV फूटेच खंगालने में जूटी है वारदात को अंजाम ने चाकू लेकर घुम रही दो यूवक उलिस ने किया गिरफतार हलद्वानी में छट पूजा के लिए सजे घाट कल से शीरु हो रास ओर है और छटी मईयान की उपासना का महापर्व उताखण में पिछट पूजा की तियार है जोरूप पर है हल्दवानी में सुशिलाती वारे एस्पिताल के सामने इससे छट घाट की सासफाई और रंग रोगन की अख कर दिया गया है वो रवांचल के लोगों में छट पर को लेकर काक्युत्सा देखा जा रहा है यह मापर्व नहाएक खाय से शुरू होगी अंकिता बंडारी हत्ताकांड की तह तक जाएगी फैक्ट फाइंडिंग टीम जांच से संतुष्ट नहीं में ला मंच उताब इनके अंकिता बंडारी हत्ताकांड को एक मेंना से जादा बीच चुका है लेकिन अभी तक मामले की जाँची चल रही है यहाजा तोखन महिला मंच ने देश बर की जिम्मधार महिला संगठनों के साथ मिलकर 20 सदस से तथ्यान वेशन यानी प्रेक्ट फाइंडिंग टीम गट की है यह टीम अंकिता की घर से लेकर 11 रिजॉट समेथ अन्य जगों पर जाएगी पहार चुणेंगे डॉक्टर 50% ज़्यादा मिलेगा मान दे सुधाने की उम्मीद नहीं तो सुबह में सरकार 11 से माँ को मजबूत करने का दावा करती है लेकिन विशे शग्य डॉक्टर की कमी पहाड़ों पर सुधाओं के दाओं के हवा निकाल देती है अब भधाल स्वास सरस्था को सुधाने की कवायत की जा रही है इसके लिए बकायदा डॉक्टर को पार चराने के सरकार अतिरिक तमान दे देने जा रही है ताकि डॉक्टर पाड़े लाकों में नक्तानाथी को लेकर दिल्चस्प भी दिखा सके पाड़ी बस हाथसा गायलों और मतकों की परज़नों को आर्थिक साहता मिलने शुरू इसे में निचार अक्टोबर को पाड़ी जिले की बीरोखाल में बसाथसा हुआ था वरातों की बस खाई में गिर गई थी हाथसे में 32 लोग की मात हो गई थी पाड़ी बसाथसा इतना पाड़ी जिले में नई आर्टीओ की तनाती हो गई है प्रजिम महरा की पदोनोतिके होने के बाद अपने आर्टीओ दिनेस चेंडर पठ होई को जिले के परियों ने मिभागी कमाण सौपी गई है राजिम महरा का कारगाल बहाई छोटा रहा लेकिन कई कड़वी आदर ज बद्रिनाथ के सुमिष पवार से 12 योतिर लिंगों की यातर निकले हैं इस यातर के दावन सुमिष पाहर 14,000 किलोमेटर का सफर टैक करेंगे सुमिष पाहर 2020 में नर्शा मुक्तिय अभियान पर बद्रिनाथ से कन्ना कुमारी की यातरा भी कर चुके हैं अल्मोरा में खेला गया पाशान युद देवी दूरा के तर्च पर होती है बगवाल गोवर्दन पूजो के दिन ताकुला विकासकन के विजयपूर पार्टिया शेतर में पाशान युद खेला जाता है या चमबोत के देवी दूरा के तर्च पर एतियासिक पाशान युद यानि बगवाल खेरी जाती है इस पाशार युद्व में दो कुट पच गटिया नहीं कि दोनों किनारों पर खड़े होकर एक दूसरे के ओपर जम कर पत्थर बरसा आए आज इस पत्थर युद्व में चारों खामों के चार लड़के गायल हुए हरिद्वार गार्मेंट शौप में चोरी ताला तोड़कर कपड़े उड़ा शादे चोर त्योहर समाथ तोते ही जौला कुछ शेते में चोरों ने आतंग मचाना शुरू कर दिया आज हरिद्वार में अग्याद चोरों ने गार्मेंट की एक बड़ी दुकान का ताला तोड़कर महार की कपड़ों पर हाथ साप कर दिया तोत्वारी जौल के पुलिस ने दुकान के मालिक की तहरे पर अग्याद चोरों के खिलाफ मुकदमा दच किया है हाई कोट की रोक की बावजूत कई जिलों में आवद खनन की भरमार रात के अंधिर में चमका रहे गो रख धंदा उत्राखन में हमेशल से खनन कारोबार राजय सरकार के लिए और खनन कारोबार उकले सोने का अंडा देने वाला काम रहा है खनन की कामी जितना पैसे राजय सरकार को राजय से की रूप में मिलता है उतना और शायद ही कहीं से मिलता होगा लेकिन मार्च माईने के बाद उत्राखन में हाई कोट में खनन पर रोक लगा रखी है खनन पर रोक लगने के मुख्य कारण वैसे तो जानकार मानते हैं कि राज़ा सरकार ठीक से कोट से परवी नहीं करता जिस कारण राज़ा में खनन पर रोक लगी है इगासपर को लेकर महिंदर भटने अनिल बलूनी की मुहिंद को सरा हा पारंप्रिक छुटी की मांग उत्राखर में इगासपर को लेकर अनिल बलूनी की मुहिंद को वीजेवी प्रदेश दक्ष महिंदर भटनी सरा है उनका कहना है कि सरकान नेक कदम आगे बढ़ता है इगासपर की मौके पर छुटी का एलान के है जो काफी काबिले तारीफ है वीजे भी इगासपर को भगर और डिवे बनाने का प्रयास कर रही है योवा पेड़ी भी अपने परमपिक परवावो को लेकर उच्सा और उची दिखा रही है ऐसे में वीजे पर पर परमपिक छुटी की मांग करेंगे उत्राखन से सम्मंदित ऐसी ही खबरे पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक पर सब्सक्राइब ज़रूर करें देने वाद